जय श्री हरि विष्णु, जय मां लक्ष्मी। स्वागत है आप सभी का आपके अपने पसंदीदा चैनल धर्म कथाएं पर। भक्तों, 12 नवंबर 2024 देवउठनी एकादशी के दिन बस कर लीजिएगा। एक मुट्ठी धनिया का प्राचीन समय का गुप्त उपाय जीवन के हर परेशानी से आपको मिल जाएगी तुरंत मुक्ति। मां लक्ष्मी जी और भगवान श्री हरि विष्णु जी के आशीर्वाद से आपके घर अंबानी जैसा धन आएगा। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले कमेंट बॉक्स में लिखिए, माता लक्ष्मी जी आपका हमारे घर में स्वागत है। वीडियो लाइक करके धर्म कथाएं चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल धर्म कथाएं उस पर। आज हम आपको देवउठनी एकादशी के पावन पर्व के बारे में जानकारी देने जा रहे हैं। देवउठनी एकादशी का यह विशेष दिन, जब भगवान विष्णु 4 महीने की योग निद्रा के बाद जागते हैं, हमारे जीवन में खुशियां, धन और समृद्धि लेकर आता है। इस पावन दिन का महत्व केवल पूजा में नहीं, बल्कि उन गुप्त उपायों में भी छिपा है जिनके बारे में हमारे शास्त्रों में उल्लेख मिलता है। इनमें से एक महत्वपूर्ण उपाय है एक मुट्ठी धनिया का उपाय, जो न केवल धन की वर्षा करता है बल्कि हमारी सभी आर्थिक समस्याओं का हल भी करता है। देवउठनी एकादशी, जिसे प्रबोधिनी एकादशी भी कहा जाता है, हर साल कार्तिक महीने की शुक्ल पक्ष की एकादशी को मनाई जाती है। इसे देवोत्थान एकादशी भी कहा जाता है। हमारे हिंदू सनातन धर्म में इस एकादशी का विशेष महत्व है। 4 महीनों की योग निद्रा में रहने के बाद इस दिन भगवान विष्णु जागते हैं और धरती पर अपने भक्तों के सुख और समृद्धि के लिए पुनः सक्रिय होते हैं। यही कारण है कि इसे देव उठनी एकादशी कहा जाता है। माना जाता है कि इस दिन भगवान विष्णु और देवी लक्ष्मी अपनी विशेष कृपा से भक्तों की सभी मनोकामनाएं पूर्ण करते हैं। इस दिन का महत्व इसलिए और भी बढ़ जाता है क्योंकि देव उठनी एकादशी के बाद से ही शुभ और मंगल कार्यों की शुरुआत की जाती है। इस दिन व्रत करने और विशेष पूजा करने से जीवन की सभी समस्याएं दूर होती हैं और आर्थिक समृद्धि का द्वार खुलता है। हिंदू धर्म में पूजा और उपायों का विशेष स्थान है और देव उठनी एकादशी पर एक मुट्ठी धनिया का उपाय अत्यंत शुभ और लाभकारी माना गया है। धनिया, जिसे हम आमतौर पर मसालों में उपयोग करते हैं, वास्तव में देवी लक्ष्मी का प्रतीक भी माना जाता है। पुराणों के अनुसार धनिया में मां लक्ष्मी की दिव्य शक्तियों का वास होता है और इसे प्रयोग करने से देवी लक्ष्मी का आशीर्वाद प्राप्त होता है। इस उपाय को करने से हमारे जीवन में धन, समृद्धि और सौभाग्य की प्राप्ति होती है।
देव उठनी एकादशी के दिन इस उपाय को करने के लिए निम्नलिखित विधि का पालन करें। एक, तैयारी। सुबह जल्दी उठकर स्नान करें और साफ पीले वस्त्र धारण करें। दो, पूजा का स्थान। अपने घर के पूजा घर में या किसी पवित्र स्थान पर एक पीले रंग का कपड़ा बिछाएं। पीला रंग भगवान विष्णु को अत्यधिक प्रिय होता है। तीन, धनिया की पोटली बनाएं। पीले वस्त्र पर एक मुट्ठी धनिया रखें और इसे मौली धागे से बांधकर एक पोटली बना लें। यह पोटली भगवान विष्णु और देवी लक्ष्मी के प्रतीक स्वरूप होती है। फोर, मंत्र जाप। इस पोटली को अपने हाथ में लेकर भगवान विष्णु के बीज मंत्र ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः का ग्यारह बार जाप करें। भगवान विष्णु को ग्यारह का अंक अत्यंत प्रिय है। एक महीने बाद इस पोटली को किसी बहते जल में प्रवाहित कर दें और अगली ekadashi पर नई पोटली तैयार करें। इस उपाय को करने से मां लक्ष्मी और भगवान विष्णु का आशीर्वाद मिलता है, जिससे आर्थिक तंगी दूर होती है और जीवन में धन के नए स्रोत खुलते हैं। इस पावन ekadashi पर एक और सरल और कारगर उपाय है जो आपके जीवन में सौभाग्य और भाग्य का उदय कर सकता है। इस उपाय के अनुसार ग्यारह रोटियों का उपाय। इस दिन ग्यारह रोटियों को बनवाकर हर रोटी पर ग्यारह दाने धनिया रखें और इन रोटियों को गाय माता को खिला दें। माना जाता है कि गाय माता में तैंतीस करोड़ देवी देवताओं का वास होता है और उनके आशीर्वाद से हमारा भाग्य जागृत होता है। धन प्राप्ति का उपाय। देवउठनी एकादशी के सूर्यास्त के बाद अपने घर के पूजा घर में एक घी का दीपक जलाएं। एक लाल वस्त्र पर एक मुट्ठी धनिया, एक रुपए का सिक्का और तीन लौंग रखें और पोटली बनाकर इसे अलमारी या तिजोरी में रखें। मां लक्ष्मी के बीज मंत्र ओम श्री ह्री श्री कमले कमलालये प्रसीद प्रसीद श्री महालक्ष्मी नमः का ग्यारह बार जाप करें। पोटली धन चुंबक बन जाएगी और आपके जीवन में धन की वृद्धि करेगी। देवउठनी एकादशी पर भगवान विष्णु और देवी लक्ष्मी की पूजा के लिए कुछ नियमों का पालन करना जरूरी है। इस दिन की पूजा विधि कुछ इस प्रकार है। एक, चौक तैयार करें। पूजा के स्थान पर मंडप बनाकर चौक तैयार करें। इस चौक के मध्य में भगवान विष्णु की मूर्ति या तस्वीर रखें और चरण चिन्ह बनाएं। टू, अर्पण। भगवान को गन्ना, सिंघाड़ा, फल, मिठाई और दीप अर्पित करें। इन सभी चीजों को विधिपूर्वक अर्पित करें और भगवान के चरणों की पूजा करें। थ्री, मंत्र जाप। इस दिन ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः का जाप करना अत्यंत लाभकारी होता है। माना जाता है कि इस मंत्र का जाप करने से भगवान विष्णु का आशीर्वाद प्राप्त होता है। चार, तुलसी विवाह।
इस दिन तुलसी के पौधे का विशेष महत्व होता है। भगवान विष्णु का तुलसी विवाह कराना अत्यंत शुभ माना जाता है और इससे वैवाहिक जीवन में सुख और समृद्धि आती है। देवउठनी एकादशी पर कुछ विशेष सावधानियां भी बरतनी चाहिए ताकि पूजा का पूर्ण लाभ मिल सके। इस दिन वन चावल का सेवन न करें। चावल के सेवन से मन और शरीर में स्थिरता नहीं रहती है, इसलिए इसे वर्जित माना गया है। छह सात तामसिक भोजन से परहेज करें। लहसुन, प्याज, मांस और मदिरा का सेवन पूरी तरह से त्याग दें। आठ पत्ते न तोड़ें। इस दिन वृक्ष से पत्ते तोड़ने की मनाही है, अतः यदि दातुन की आवश्यकता हो तो गिरे हुए पत्तों का उपयोग करें। नौ दोपहर में न सोएं। धार्मिक मान्यता के अनुसार देवउठनी एकादशी पर दोपहर में सोना वर्जित है। देवउठनी एकादशी, जिसे प्रबोधिनी एकादशी या देवोत्थान एकादशी भी कहा जाता है, हर साल कार्तिक महीने की शुक्ल पक्ष की एकादशी तिथि को मनाई जाती है। यह दिन इसीलिए विशेष है क्योंकि इस दिन भगवान श्री हरि विष्णु, जो चार महीने के लिए योग निद्रा में चले जाते हैं, पुनः जागृत होते हैं। यह योग निद्रा आषाढ़ मास की एकादशी से शुरू होती है और कार्तिक मास की एकादशी पर समाप्त होती है। इन चार महीनों को चतुर्मास कहा जाता है और इस दौरान सभी मंगल कार्य, विवाह, गृह प्रवेश आदि रुक जाते हैं। चतुर्मास की समाप्ति और भगवान विष्णु के जागने के बाद पुनः सभी शुभ कार्यों की शुरुआत होती है। ऐसा माना जाता है कि इस दिन भगवान विष्णु विशेष कृपा में रहते हैं और जो भी भक्त सच्चे मन से उनका व्रत रखता है उसे उनके आशीर्वाद से जीवन के सभी कष्टों से मुक्ति मिलती है और उसके जीवन में सुख, शांति और धन समृद्धि का आगमन होता है। देवउठनी एकादशी का दिन एक ऐसा पवित्र दिन है जब भगवान श्री हरि विष्णु अपनी योग निद्रा से बाहर आते हैं। उनकी यह योग निद्रा चार सौ चौरासी साल की है। अत्यंत पवित्र मानी जाती है क्योंकि इस दौरान वे ब्रह्मांड के संतुलन और सुरक्षा के लिए ध्यान मग्न रहते हैं। यह योग निद्रा उनके दिव्य कार्यों का प्रतीक मानी जाती है और जब वे इस योग निद्रा से जागते हैं तो संपूर्ण सृष्टि में सकारात्मक ऊर्जा और सौभाग्य का प्रवाह होता है। पौराणिक कथाओं के अनुसार भगवान विष्णु जब योग निद्रा से जागते हैं तो वे अपनी असीम कृपा से अपने भक्तों के जीवन में न केवल सुख शांति का संचार करते हैं, बल्कि उन्हें आर्थिक समृद्धि, सफलता और आत्मिक संतोष का आशीर्वाद भी प्रदान करते हैं। इस दिन उनकी पूजा अर्चना करना और व्रत रखना अत्यंत फलदायी माना जाता है, क्योंकि वे अपनी प्रसन्न मुद्रा में होते हैं और भक्तों की सभी मनोकामनाओं को पूर्ण करते हैं। देवउठनी एकादशी पर व्रत रखना और भगवान विष्णु की आराधना करना अत्यंत महत्वपूर्ण माना गया है। इस व्रत का महत्व हमारे धर्म शास्त्रों में भी वर्णित है। यह व्रत केवल किसी धार्मिक कर्तव्य का पालन नहीं है, बल्कि आत्मसंयम, मन की शुद्धि और आत्मा की उन्नति का प्रतीक भी है।
जब कोई व्यक्ति इस पवित्र व्रत का पालन करता है तो वह अपने जीवन के बंधनों से मुक्ति पाकर आध्यात्मिक उन्नति की ओर बढ़ता है। व्रत के दौरान उपवास रखना, मन को एकाग्र करना और भगवान श्री हरि विष्णु की महिमा का चिंतन करना भक्त को उनकी कृपा का पात्र बनाता है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार इस व्रत को करने से न केवल वर्तमान जीवन में बल्कि आने वाले जन्मों में भी पुण्य फल प्राप्त होता है और भक्त के जन्म जन्मांतर के पाप समाप्त होते हैं। यही कारण है कि ekadashi vrat को मोक्षदायिनी ekadashi भी कहा गया है। देवउठनी एकादशी के दिन मां लक्ष्मी का आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए भी विशेष पूजन और उपाय किए जाते हैं। मां लक्ष्मी का यह दिन विशेष प्रिय माना गया है और इस दिन उनकी आराधना करने से आर्थिक समृद्धि और स्थिरता प्राप्त होती है। इस दिन मां लक्ष्मी और भगवान विष्णु की संयुक्त पूजा करने से जीवन में सुख, समृद्धि और खुशियों का आगमन होता है। मां लक्ष्मी का आशीर्वाद पाने के लिए इस दिन विशेष मंत्रों का जाप करना और धनिया के गुप्त उपाय को अपनाना अत्यंत लाभकारी होता है। यह उपाय, जो हमारे शास्त्रों में भी वर्णित है, मां लक्ष्मी की कृपा को आकर्षित करने में सहायक माना गया है। आइए जानते हैं इस उपाय के बारे में विस्तार से। देवउठनी एकादशी पर मां लक्ष्मी का आशीर्वाद पाने के लिए एक विशेष उपाय का उल्लेख हमारे वेदों और पुराणों में मिलता है, जिसे धनिया का उपाय कहा जाता है। इस उपाय को सही विधि से करने पर मां लक्ष्मी का आशीर्वाद प्राप्त होता है और आर्थिक तंगी से छुटकारा मिलता है। इस उपाय के लिए निम्नलिखित प्रक्रिया का पालन करें। एक, तैयारी। सुबह जल्दी उठकर स्नान करें और साफ कपड़े पहनें। दो, धनिया का प्रबंध। घर के पूजा स्थल पर एक पीले वस्त्र पर एक मुट्ठी धनिया रखें। पीला रंग भगवान विष्णु को प्रिय होता है और धनिया का संबंध धन से माना गया है। तीन मंत्र जाप। धनिया के इस पोटली को हाथ में लेकर भगवान विष्णु के बीज मंत्र ए यू एम नमो भगवते वासुदेवाय नमः का ग्यारह बार जाप करें। यह मंत्र भगवान विष्णु को प्रसन्न करने के लिए अत्यंत प्रभावी माना गया है। फोर, पोटली का स्थान। इस पोटली को अपने मुख्य कमरे में रखें जहां आप अधिकतर समय बिताते हैं। इसे तिजोरी या अलमारी में रखना भी शुभ होता है। पांच, प्रवाहित करें। एक महीने बाद इस पोटली को किसी बहते हुए जल में प्रवाहित कर दें। यह छोटा सा उपाय आपके घर में धन की वृद्धि के लिए अत्यंत फलदायी है। इससे मां लक्ष्मी का आशीर्वाद प्राप्त होता है और जीवन में आर्थिक समृद्धि आती है। देवउठनी एकादशी पर भगवान विष्णु और मां लक्ष्मी की पूजा विधिपूर्वक करना अति आवश्यक है। इस दिन विशेष चौक बनाकर मंडप तैयार करें और चौक के मध्य में भगवान विष्णु की प्रतिमा रखें। भगवान विष्णु को गन्ना, सिंघाड़ा, फल, मिठाई और घी का दीपक अर्पित करें।
दीपक पूरी रात जलता रहे, इसे अत्यंत शुभ माना गया है। आरती का महत्व। इस दिन भगवान विष्णु और मां लक्ष्मी की आरती करने से जीवन में शांति और खुशहाली का संचार होता है। इस अवसर पर निम्नलिखित मंत्रों का जाप करें। एक, भगवान विष्णु का मंत्र एयुएम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। दो, मां लक्ष्मी का मंत्र एयुएम श्री ह्री श्री कमले कमलालये प्रसीद प्रसीद श्री महालक्ष्मी नमः। इन मंत्रों का जाप करते हुए माता लक्ष्मी और भगवान विष्णु की आरती करें। इस आरती से भक्त के जीवन में सकारात्मक ऊर्जा का संचार होता है और जीवन के सभी प्रकार के कष्ट दूर होते हैं। देवउठनी एकादशी पर कुछ विशेष सावधानियां बरतनी चाहिए ताकि पूजा और व्रत का पूर्ण लाभ प्राप्त हो सके। इस दिन चावल का सेवन वर्जित होता है क्योंकि चावल का संबंध जल तत्व से है और इसे इस दिन ग्रहण करने से शुद्धि में बाधा आ सकती है। साथ ही इस दिन तामसिक भोजन, लहसुन, प्याज और मदिरा से दूर रहें। इस दिन वृक्ष से पत्ते तोड़ने की मनाही है, अतः किसी भी तरह के प्राकृतिक संसाधनों का दुरुपयोग नहीं करना चाहिए। और सबसे महत्वपूर्ण बात, इस दिन दोपहर में न सोएं, क्योंकि ऐसा माना जाता है कि भगवान विष्णु जागरण अवस्था में होते हैं और दोपहर में सोने से उनकी कृपा से वंचित हो सकते हैं। देवउठनी एकादशी को प्रबोधिनी एकादशी या देवोत्थान एकादशी भी कहा जाता है। हर साल कार्तिक महीने की शुक्ल पक्ष की एकादशी तिथि को यह पर्व मनाया जाता है। आषाढ़ मास की एकादशी से लेकर कार्तिक मास की इस एकादशी तक भगवान विष्णु योग निद्रा में रहते हैं, जिसे चतुर्मास कहा जाता है। इन चार महीनों में सभी मांगलिक कार्य रुक जाते हैं और जब देवउठनी एकादशी पर भगवान विष्णु जागते हैं तो इन कार्यों की शुरुआत होती है। इस दिन का महत्व इसलिए भी है क्योंकि इसे शुभ कार्यों की पुनः शुरुआत का प्रतीक माना जाता है। भगवान विष्णु और देवी लक्ष्मी की प्रसन्नता के लिए भक्त इस दिन व्रत रखते हैं, पूजन करते हैं और एक मुट्ठी धनिया का विशेष उपाय करते हैं, जो उनकी कृपा प्राप्त करने का एक सरल और प्रभावी उपाय है। देवउठनी एकादशी के दिन एक मुट्ठी धनिया का यह उपाय अत्यंत प्रभावशाली माना गया है। इस उपाय को हमारे पूर्वजों ने विभिन्न आर्थिक समस्याओं का समाधान पाने के लिए अपनाया था। धनिया में देवी लक्ष्मी की दिव्य शक्तियों का वास माना जाता है और इसे प्रयोग करने से देवी लक्ष्मी का आशीर्वाद प्राप्त होता है। आइए जानते हैं इस उपाय को कैसे करना है और इसे करने से हमें क्या लाभ होते हैं। देवउठनी एकादशी के दिन यह उपाय करने के लिए निम्नलिखित विधि का पालन करें। एक, प्रातः स्नान। देवउठनी एकादशी के दिन प्रातःकाल जल्दी उठकर स्नान करें और स्वच्छ कपड़े धारण करें।
दो, पूजा का स्थान। अपने घर के पूजा स्थल में जहां आप भगवान विष्णु और देवी लक्ष्मी की प्रतिमा स्थापित कर सकें, वहां एक पीले रंग का वस्त्र बिछाएं। पीला रंग भगवान विष्णु का प्रिय रंग है और इस रंग का प्रयोग इस उपाय में लाभकारी माना गया है। तीन, धनिया की पोटली बनाएं। इस पीले वस्त्र पर एक मुट्ठी धनिया रखें। यह धनिया देवी लक्ष्मी का प्रतीक माना जाता है। फिर इसे एक मौली धागे से बांधकर पोटली बना लें। यह पोटली आपके जीवन में धन को आकर्षित करने का प्रतीक बनती है। चार, मंत्र जाप। इस पोटली को अपने हाथ में लेकर भगवान विष्णु का बीज मंत्र एयुएम नमो भगवते वासुदेवाय नमः ग्यारह बार जाप करें। इस मंत्र का जाप अत्यंत शक्तिशाली माना गया है और इसे भगवान विष्णु की कृपा प्राप्त करने का माध्यम समझा जाता है। फाइव, पोटली को अपने घर में रखें। इस पोटली को उस स्थान पर रखें जहां आप अधिकतर समय बिताते हैं, जैसे कि आपका मुख्य कमरा। आप इसे अपनी तिजोरी या अलमारी में भी रख सकते हैं। ऐसा माना जाता है कि इस पोटली के घर में होने से नकारात्मक ऊर्जा समाप्त होती है और आर्थिक समृद्धि के द्वार खुलते हैं। छह, प्रवाहित करना। एक महीने बाद इस पोटली को किसी बहते हुए जल में प्रवाहित कर दें और अगली ekadashi पर इसी प्रकार की नई पोटली तैयार करें। यह उपाय नियमित रूप से करने से धन और समृद्धि की वर्षा होती है और आर्थिक समस्याओं का निवारण होता है। एक मुट्ठी धनिया के इस गुप्त उपाय के अनगिनत लाभ हैं। यह उपाय न केवल आर्थिक समस्याओं को दूर करता है, बल्कि जीवन में सकारात्मक ऊर्जा का संचार करता है। एक, आर्थिक समस्याओं का समाधान। इस उपाय को करने से देवी लक्ष्मी की कृपा प्राप्त होती है और घर में धन का आगमन होता है। आर्थिक तंगी और पैसों की कमी जैसी समस्याओं का निवारण होता है। दो, सौभाग्य की प्राप्ति। धनिया का यह उपाय सौभाग्य को आकर्षित करता है। जिस व्यक्ति का भाग्य कमजोर हो या उसे धन लाभ में रुकावटें आ रही हों, उसे इस उपाय से सौभाग्य का आशीर्वाद मिलता है। थ्री, सकारात्मक ऊर्जा का संचार। इस पोटली के घर में रहने से नकारात्मक ऊर्जा समाप्त होती है और सकारात्मकता का संचार होता है। यह हमारे जीवन में शांति और संतोष लाने में सहायक है। चार, अवांछित बाधाओं से मुक्ति। जीवन में आने वाली अवांछित बाधाओं और परेशानियों से मुक्ति प्राप्त होती है। माना जाता है कि इस उपाय से जीवन के कष्ट दूर होते हैं और किसी भी प्रकार की बाधा नहीं आती। देवउठनी एकादशी पर देवी लक्ष्मी और भगवान विष्णु की कृपा से यह उपाय अत्यधिक प्रभावी होता है। यह दिन इन दोनों दिव्य शक्तियों का आशीर्वाद पाने का विशेष अवसर प्रदान करता है। इस दिन इनकी पूजा करने और इस विशेष धनिया उपाय को अपनाने से घर में स्थायी धन की प्राप्ति होती है। देवी लक्ष्मी को धन, समृद्धि और वैभव की देवी माना गया है।
जब हम एक मुट्ठी धनिया का यह उपाय विधिपूर्वक करते हैं तो देवी लक्ष्मी हम पर अपनी कृपा बरसाती हैं और हमारी आर्थिक स्थिति को सुधारती हैं। भगवान विष्णु के आशीर्वाद से हमारे जीवन में संतुलन और शांति का संचार होता है, जो हमें मन की शांति और आत्मिक संतोष प्रदान करता है। इस पावन ekadashi पर कुछ अन्य उपाय भी हैं जो देवी लक्ष्मी और भगवान विष्णु की कृपा पाने के लिए किए जाते हैं। वन, लाल वस्त्र पर धनिया का प्रयोग। इस दिन सूर्यास्त के बाद लाल वस्त्र पर एक मुट्ठी धनिया, एक रुपए का सिक्का और तीन लौंग रखें। इन वस्त्रों की पोटली बनाकर इसे अपनी अलमारी या तिजोरी में रखें। इस उपाय से भी घर में धन का आगमन होता है। एक, ग्यारह रोटियों पर धनिया के दाने। इस दिन ग्यारह रोटियों को बनवाएं और हर रोटी पर ग्यारह दाने धनिया रखें। इन रोटियों को किसी गाय माता को खिलाएं। माना जाता है कि इससे हमारी मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं और घर में खुशहाली आती है। दो, विशेष मंत्र जाप। इस दिन ए यू एम श्री ह्री श्री कमले कमलालये प्रसीद प्रसीद श्री महालक्ष्मी नमः मंत्र का ग्यारह बार जाप करें। इससे मां लक्ष्मी का आशीर्वाद प्राप्त होता है और घर में धन संपत्ति का स्थायित्व बना रहता है। देवउठनी एकादशी पर कुछ विशेष बातों का ध्यान रखना चाहिए ताकि पूजा और उपाय का पूरा लाभ प्राप्त हो सके। वन, चावल का सेवन न करें। चावल का संबंध जल तत्व से है और इसे इस दिन खाने से पूजा की शुद्धि में बाधा आ सकती है। दो, सात्विक भोजन करें। इस दिन लहसुन, प्याज, मांस और मदिरा का सेवन नहीं करना चाहिए। इनका सेवन करने से व्रत का पुण्य घटता है और देवी लक्ष्मी की कृपा प्राप्त नहीं होती। थ्री, मंत्र जाप में एकाग्रता रखें। इस दिन किसी भी प्रकार के मंत्र जाप में मन की एकाग्रता बहुत जरूरी होती है। इससे पूजा का फल शीघ्र मिलता है और उपाय का असर भी बढ़ता है। देवउठनी एकादशी पर गाय को ग्यारह रोटियां खिलाना बहुत शुभ माना गया है। गाय को हिंदू धर्म में अत्यधिक पवित्र माना जाता है क्योंकि इसमें तैंतीस करोड़ देवी देवताओं का वास माना गया है। गाय की सेवा से मां लक्ष्मी और भगवान विष्णु की विशेष कृपा प्राप्त होती है। इस दिन विशेष रूप से ग्यारह रोटियों पर धनिया रखकर गाय को खिलाने से हमारे भाग्य में वृद्धि होती है और जीवन में सौभाग्य का संचार होता है। उपाय की विधि। एक, रोटियां बनवाएं। इस दिन सुबह जल्दी उठकर स्नान करें और स्वच्छ वस्त्र धारण करें। इसके बाद ग्यारह रोटियां बनवाएं। दो, धनिया का प्रयोग। हर रोटी पर ग्यारह ग्यारह दाने धनिया रखें। धनिया का संबंध मां लक्ष्मी से माना गया है और इसे धन प्राप्ति का प्रतीक माना जाता है। थ्री, गाय को अर्पण करें। इन रोटियों को किसी पवित्र गाय को अर्पण करें। ध्यान दें कि गाय को यह रोटियां आदरपूर्वक खिलाएं। चार, मंत्र जाप। रोटियां खिलाते समय ए यू एम श्री ह्रीं श्री कमले कमलालय प्रसीद प्रसीद श्री महालक्ष्मी नमः मंत्र का जाप करें।
इस मंत्र का जाप करने से मां लक्ष्मी का आशीर्वाद प्राप्त होता है और जीवन में धन संपत्ति का संचार होता है। इस उपाय को करने से न केवल हमारे भाग्य में सुधार होता है, बल्कि जीवन की कठिनाइयां भी दूर होती हैं। गाय माता के आशीर्वाद से हमारी आर्थिक स्थिति मजबूत होती है और हमारे कार्यों में सफलता मिलती है। देवउठनी एकादशी के दिन सूर्यास्त के बाद विशेष पूजा करना अत्यंत लाभकारी होता है। यह पूजा विशेष रूप से धन प्राप्ति और आर्थिक समृद्धि के लिए की जाती है। माना जाता है कि इस पूजा से मां लक्ष्मी और भगवान विष्णु की कृपा से आर्थिक परेशानियां दूर होती हैं और जीवन में धन के नए स्रोत खुलते हैं। उपाय की विधि। वेक पूजा का स्थान। सूर्यास्त के बाद अपने घर के पूजा स्थल पर या किसी शांत जगह पर बैठ जाएं। टू, लाल वस्त्र का प्रयोग। पूजा स्थल पर एक लाल वस्त्र बिछाएं। लाल रंग देवी लक्ष्मी का प्रतीक है और इसका प्रयोग पूजा में शुभ माना जाता है। थ्री, धनिया, सिक्का और लौंग रखें। लाल वस्त्र पर एक मुट्ठी धनिया, एक रुपए का सिक्का और तीन लौंग रखें। धनिया मां लक्ष्मी का प्रतीक है, सिक्का आर्थिक समृद्धि का प्रतीक है और लौंग से नकारात्मक ऊर्जा दूर होती है। चौर, पोटली बनाएं। लाल वस्त्र में धनिया, सिक्का और लौंग रखकर एक पोटली बनाएं। यह पोटली एक धन चुंबक के रूप में काम करती है और इसे अपनी अलमारी या तिजोरी में रखें। पांच, मंत्र जाप। इस पोटली को अपने हाथ में लेकर मां लक्ष्मी के बीज मंत्र ए यू एम श्रीं ह्रीं श्रीं कमले कमलालये प्रसीद प्रसीद श्री महालक्ष्मी नमः का ग्यारह बार जाप करें। यह मंत्र अत्यंत प्रभावशाली है और इससे धन की प्राप्ति होती है। सुरक्षित रखें। इस पोटली को पूरे साल अपनी तिजोरी में रखें। यह पोटली आपके जीवन में धन को आकर्षित करेगी और आर्थिक स्थिरता बनाए रखेगी। इस विशेष पूजा से मां लक्ष्मी की कृपा प्राप्त होती है और घर में धन का आगमन होता है। इसे हर देवउठनी एकादशी पर करने से जीवन में कभी भी धन की कमी नहीं होती और आर्थिक समस्याओं का समाधान होता है। देवउठनी एकादशी के दिन भगवान विष्णु और मां लक्ष्मी की कृपा प्राप्त करने के लिए यह एक अत्यंत शुभ और सरल उपाय है। इस दिन पीले वस्त्र पर धनिया रखने और पोटली बनाकर उसे सुरक्षित स्थान पर रखने से जीवन में सुख, समृद्धि और खुशियों का संचार होता है। उपाय की विधि। वोंग, स्नान और शुद्धिकरण। देवउठनी एकादशी के दिन सुबह जल्दी उठकर स्नान करें और स्वच्छ पीले वस्त्र धारण करें। पीला रंग भगवान विष्णु का प्रिय रंग है और इसे शुभ माना जाता है। टू, पीले वस्त्र का प्रयोग। पूजा के स्थान पर एक पीला वस्त्र बिछाएं और इस पर एक मुट्ठी धनिया रखें।
धनिया का संबंध मां लक्ष्मी से है और इसे धन प्राप्ति का प्रतीक माना जाता है। थ्री, पोटली बनाएं। पीले वस्त्र में धनिया को मौली धागे से बांधकर एक पोटली बना लें। यह पोटली धन आकर्षित करने का प्रतीक मानी जाती है। चार, मंत्र जाप। इस पोटली को अपने हाथ में लेकर भगवान विष्णु का बीज मंत्र ए यू एम नमो भगवते वासुदेवाय नमः ग्यारह बार जाप करें। मंत्र का जाप भगवान विष्णु की कृपा प्राप्त करने के लिए अत्यंत लाभकारी माना गया है। फाइव, पोटली को सुरक्षित स्थान पर रखें। इस पोटली को अपने घर के उस कमरे में रखें जहां आप अधिकतर समय बिताते हैं। आप इसे अपनी तिजोरी या अलमारी में भी रख सकते हैं। इसे पूरे साल इसी स्थान पर रखें। छह, नदी में प्रवाहित करना। एक महीने बाद इस पोटली को किसी बहते हुए जल में प्रवाहित कर दें। फिर अगली ekadashi पर इसी प्रकार की नई पोटली बनाकर रखें। तो इस देवउठनी एकादशी पर इन नियमों का पालन करें, भगवान विष्णु की भक्ति में लीन रहें और अपने जीवन को सुख समृद्धि से भरपूर बनाएं।